बॉलीवुड जगत के लेजेंडरी एक्टर मिथुन चक्रवर्ती अपनी बेटी दिशानी की वजह से काफ़ी चर्चा में है। जी हाँ दिशानी चक्रवर्ती इतनी खूबसूरत हैं, इतनी हसीन है कि हर कोई इन पर अपना दिल वार बैठा है। और मिथुन के पास तो अपनी बेटी के लिए कई सारे रिश्ते भी आ रहे हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जहाँ मिथुन के पास बेटी के लिए रिश्ते आ रहे हैं, वहीं दिशानी चक्रवर्ती बड़े बड़े स्टार किड्स के प्रपोजल्स को रिजेक्ट करके आराम से बैठी हुई है। तो चलिए जानते हैं कौन कौन है वो बड़े स्टार किड्स जिन्होंने दिशानी से अपना रिजेक्शन झेला है। सबसे पहले नाम आता है ईशान खट्टर का। ईशान खट्टर पंकज कपूर के सौतेले बेटे हैं और इनके हाफ़ ब्रदर लगते हैं शाहिद कपूर। जहाँ इन्हें दिशानी चक्रवर्ती काफ़ी पसंद आ रही हैं, लेकिन जब इन्होंने अपना प्रपोजल दिया तो दिशानी ने बिना कुछ सोचे समझे इनके प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया और साइड में रख दिया। दिशानी के मुताबिक इनका परिवार एक दूसरे से अलग है, टूटा हुआ है माता पिता का डिवोर्स हो चुका है, इसीलिए किसी भी टूटे और बिखरे परिवार में बहू बनकर जाना ही नहीं चाहती और न ही ऐसे अभिनेता की गर्लफ्रेंड बनना चाहती है। नंबर टू पर आते हैं विजय देवरकोंडा। साउथ इंडस्ट्री के बहुत ही हैंडसम विजय देवरकोंडा के पिता हैं देवरकोंडा गोवर्धन राव। ये एक जाने माने प्रोड्यूसर हैं। अपनी इसी रुतबे का फ़ायदा उठाते हुए और अपनी हैंडसमनेस का फ़ायदा उठाते हुए विजय ने भी दिशानी के लिए अपना प्रपोजल भेजा था। लेकिन दिशानी को साउथ इंडस्ट्री के हीरोज में कोई इंटरेस्ट नहीं है और ना ही वो साउथ में जाकर सेटल होना चाहती हैं। ये नॉर्थ इंडिया और विदेशों में रहना ज़्यादा पसंद करती हैं, इसीलिए इन्होंने विजय को भी रिजेक्ट कर दिया। नंबर तीन पर आते हैं यशवर्धन आहूजा। इनका नाम हर किसी लड़की की जुबान पर है। ये गोविंदा के ऑफिशियली सन हैं, बेटे हैं गोविंदा के और काफ़ी हैंडसम भी हैं। जब गोविंदा के बेटे ने दिशानी को प्रपोज किया तो उन्होंने इसे रिजेक्ट कर दिया, क्योंकि गोविंदा और मिथुन के बीच काफ़ी समय से काफ़ी दिक्कतें चल रही हैं। इसी वजह से दिशानी इनसे भी शादी नहीं करना चाहती और उन्होंने इसे रिजेक्ट कर दिया। दिशानी नहीं चाहती कि उनके और उनके पापा के बीच में किसी भी तरह की कोई दिक्कत आए तो दिमाग चलाते हुए उन्होंने इस प्रपोजल को भी रिजेक्ट कर दिया। नंबर फोर, आर्यन खान। शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान, जी हाँ एक बहुत बड़े पिता के, बहुत बड़े जाने माने पिता के बेटे हैं आर्यन खान, लेकिन आपको बता दें, आपको जानकर हैरानी होगी कि दिशानी ने आर्यन खान को भी रिजेक्ट कर दिया। इतने जाने माने पिता के बेटे, इतने हैंडसम आर्यन खान के लिए तो लड़कियाँ यूँ ही मरती हैं, लेकिन दोस्तों, दिशानी ने यहाँ पर बहुत ही तरीके से आर्यन खान को भी रिजेक्ट कर दिया है। जी हाँ आर्यन खान ने बड़ी हिम्मत करते हुए दिशानी को प्रपोजल भेजा था, उन्हें डेट के लिए बोला था, लेकिन दिशानी ने साफ़ मना कर दिया एटीट्यूड दिखाते हुए कि जी हाँ क्योंकि आर्यन खान जिस तरह से ड्रग्स कांड में पकड़े गए थे और जेल भी गए थे, इस वजह से दिशानी नहीं चाहती है कि वो किसी इस तरह के इंसान से किसी भी तरह का रिश्ता रखें या फिर उसे बॉयफ्रेंड बनाए या फिर शादी करे। और इसके बाद नंबर आता है इब्राहिम खान का। जी हाँ सैफ अली खान के बेटे हैं, लेकिन उन्होंने अभी हाल ही में अपनी गर्लफ्रेंड पलक को छोड़ा है। तो दिशानी को जब उन्होंने प्रपोज किया तो दिशानी ने साफ़ मना कर दिया कि वे सेकेंड हैंड बॉयफ्रेंड नहीं चाहती हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि दिशानी ने इन सबको रिजेक्ट करके सही किया या गलत? comment सेक्शन में ज़रूर बताएँ।